हेलो गाइस, मैं हूं आर्यन और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप IndusInd Bank के सेविंग्स अकाउंट यूज करते हैं और उस अकाउंट को बंद करना चाहते हैं तब बंद करने पर किस तरह से चार्जेस लगेगा और कितना चार्जेस लगेगा, और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि चार्जेस हर टाइप्स के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर लगने वाला है। ये सभी बातें डिटेल्स में बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। गाइज, आपके लिए पहले जानकारी रखना जरूरी है कि IndusInd Bank में काफी तरह के सेविंग्स अकाउंट मौजूद है, जैसे privilege max savings account, pioneer savings account, salary savings account, non salary savings account, multiplier savings account etcetera. आपका सेविंग्स अकाउंट किसी भी टाइप्स के हो, अगर आप सेविंग्स अकाउंट क्लोज करते हैं तब हर टाइप्स के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर सेम चार्जेस लगने वाला है। तो चलिए अब जान लेते हैं अगर आप IndusInd Bank के सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब किस तरह से चार्जेस लगने वाला है और कितना चार्जेस लगने वाला है। गाइज, अगर आप IndusInd Bank में सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के चौदह दिन के अंदर ही सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब सेविंग्स अकाउंट बंद करने पर कोई भी चार्जेस नहीं लगने वाला है। यानी आपका सेविंग्स अकाउंट किसी भी टाइप्स के हो, आप फ्री में ही सेविंग्स अकाउंट बंद कर पाओगे। लेकिन अगर आप आपके सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के चौदह दिन से छह महीने के अंदर सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तभी आपको सेविंग्स अकाउंट के ऊपर बंद करने के लिए चार्जेस लगने वाला है। जैसे कि अगर आप आपके सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के चौदह दिन के बाद और छह महीने के अंदर अगर सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब बंद करने पर दो सौ रुपया चार्ज लगेगा। लेकिन यहाँ पे एक और रूल्स दिया गया है, यानी अगर आप आपके सेविंग्स अकाउंट बंद करते वक्त अगर आपका सेविंग्स अकाउंट का बैलेंस दो सौ रुपया से कम रहा तब जितना भी अमाउंट आपके सेविंग्स अकाउंट में होगा उतना ही चार्ज किया जाएगा। फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए जब आप आपके सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब आपका सेविंग्स अकाउंट का बैलेंस है एक सौ रुपया, तब उस सिचुएशन में आपके अकाउंट से एक सौ रुपया ही चार्ज किया जाएगा, तब दो सौ रुपया चार्ज नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर आपका सेविंग्स अकाउंट का बैलेंस दो सौ से ज्यादा रहा तब मैक्सिमम दो सौ रुपया तक ही चार्ज किया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए अकाउंट बंद करते वक्त आपका सेविंग्स अकाउंट का बैलेंस रहा पांच सौ रुपया, तब उस सिचुएशन में पांच सौ रुपया टोटल चार्ज नहीं किया जाएगा, मैक्सिमम दो सौ रुपया तक ही चार्ज किया जाएगा। और अगर आप आपके सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के छह महीना बाद सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब भी सेविंग्स अकाउंट बंद करने पर कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। यानी अगर आप आपके सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के चौदह दिन के अंदर सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं या फिर सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के छह महीना बाद सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब सेविंग्स अकाउंट बंद करने पर कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, आप फ्री में ही सेविंग्स अकाउंट बंद कर पाओगे। तो गाइज, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर कोई डाउट रहे तो comment करके जरूर बताएं, मैं आपका comment का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.